इस वीडियो में हम बात करेंगे आईपीसी के सेक्शन 17 के बारे में, धारा 17। तो आईपीसी का जो सेक्शन 17 है, सबसे पहले उसकी डेफिनेशन चेक कर लेते हैं। इसकी डेफिनेशन है द वर्ड गवर्नमेंट। तो इसमें सरकार को बताया गया है कि गवर्नमेंट किसको बोला जाएगा, कि जब भी आईपीसी के अंदर, इंडियन पीनल कोड के अंदर गवर्नमेंट वर्ड आएगा तो उसका मतलब क्या होगा। The word government denotes central government और the government of a state. इसमें कहने का मतलब ये है, सिंपल शब्दों में अगर मैं आपको बताऊं कि अगर आईपीसी के अंदर, इंडियन पीनल कोड के अंदर कहीं पर भी गवर्नमेंट का जो नाम का वर्ड है वो आएगा तो उसका मतलब होगा या तो सेंटर की सरकार, सेंट्रल गवर्नमेंट, केंद्र सरकार जिसको हिंदी में कह सकते हैं, या फिर गवर्नमेंट ऑफ एनी स्टेट, या फिर किसी राज्य की सरकार। इसके अलावा इसका तीसरा कोई मतलब नहीं होगा। मतलब कहने का ये है कि इंडियन पीनल कोड के अनुसार सिर्फ दो जो सरकारें हैं उनको ही गवर्नमेंट माना जाएगा, जो केंद्र की सरकार है और जो राज्य की सरकार है। इसके अलावा अगर कोई अपने साथ गवर्नमेंट शब्द लगाता है तो उसको गवर्नमेंट नहीं माना जाएगा। सिर्फ गवर्नमेंट का मतलब यही होगा कि या तो केंद्र सरकार के बारे में बात हो रही है, सेंट्रल गवर्नमेंट के बारे में बात हो रही है, या फिर राज्य सरकार के बारे में बात हो रही है। तो आईपीसी का सेक्शन 17 सिर्फ यही डिफाइन करता है। अब बात कर लेते हैं आईपीसी के सेक्शन 18 के बारे में, धारा 18 की धारा 18 में क्या दिया गया है। देखिए आईपीसी का सेक्शन जो 18 है उसमें उसकी डेफिनेशन क्या कहती है, इंडिया, इसमें इंडिया को डिफाइन किया गया है, इंडिया वर्ड को एक्सप्लेन किया गया है कि इंडिया का मतलब क्या होगा। अगर इंडियन पीनल कोड के अंदर इंडिया नाम का वर्ड आता है तो उसका मतलब क्या माना जाएगा। India means the territory of India. देखिए अगस्त 2019 से पहले इसमें क्या था, इसमें था एक्सक्लूडिंग जम्मू एंड कश्मीर, कि जम्मू एंड कश्मीर जो है वो वहाँ पर ये सेक्शन 18 लागू नहीं होगा। एक्सक्लूडिंग था India means the territory of India की सारी टेरिटरी जम्मू और जम्मू और कश्मीर को छोड़ के। लेकिन अगस्त 2019 के बाद इंडियन पीनल कोड के अनुसार वो इंक्लूड हो गया है जम्मू एंड कश्मीर भी। तो अब इसकी जो डेफिनेशन है आईपीसी के सेक्शन 18 की, उसकी डेफिनेशन ये है, ये है कि India means the territory of India, चाहे वो जम्मू एंड कश्मीर है चाहे कोई भी स्टेट है, मतलब इंडिया की सारी स्टेट्स टेरिटरी इंडिया की टेरिटरी में मानी जाएंगी। सारी यूनियन टेरिटरीज़ जो हैं वो इसी डेफिनेशन के अंदर आएंगी कि इंडिया का मतलब है कि इंडिया की सारी जगह, सारा क्षेत्रफल, जितनी भी टेरिटरी है वो सारी इंडिया ही मानी जाएगी, चाहे किसी इंडिया की नदी के बारे में बात हो रही है, नाले के बारे में बात हो रही है, या इंडिया की रजिस्टर्ड शिप के बारे में बात हो रही है, इंडिया की रजिस्टर्ड कार के बारे में बात हो रही है, या इंडिया की किसी भी लैंड के बारे में बात हो रही है, किसी भी क्षेत्र के बारे में बात हो रही है, तो उसको इंडिया ही माना जाएगा। तो इंडिया का मतलब है कि इंडिया की सारी की सारी टेरिटरी, चाहे वो किसी भी स्टेट की बात हो रही हो, किसी भी यूनियन टेरिटरी की बात हो रही हो, तो यही इसमें डिफ़ाइन किया गया है, इंडिया को एक्सप्लेन किया गया है। तो उम्मीद करता हूँ आपको आईपीसी के सेक्शन 17 और 18 ये दोनों समझ में आ गए होंगे। सिंपल तरीके से, सिंपल शब्दों में समझाने की कोशिश की है मैंने। अगर कोई कन्फ्यूजन रह गई हो या लॉ से रिलेटेड आपको कोई और भी जानकारी चाहिए तो प्लीज़ आप कमेंट कीजिएगा, और जाने से पहले इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, क्योंकि इस चैनल पर कानून से रिलेटेड वीडियोस ही अपलोड किए जाते हैं। अगर आप किसी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं, किसी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं, या लॉ से रिलेटेड आप लॉ के स्टूडेंट हैं या वैसे इंटरेस्टेड हैं लॉ में, तो प्लीज़ इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा वीडियो कैसी लगी। शुक्रिया ये वीडियो देखने के लिए। नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे आईपीसी के सेक्शन 19 और 20 के बारे में। शुक्रिया ये वीडियो देखने के लिए, धन्यवाद।